स्टूडेंट्स, प्रिंस सर के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। OBC आरक्षण की आज की सुनवाई की बात करूं, इससे पहले टीचर्स डे के मौके पर आप सभी ने जो भी विशेष संदेश आज मुझे भेजे हैं, लगातार निरंतर अभी भी जारी हैं। आप सभी अभ्यर्थियों को बहुत बहुत आशीर्वाद। आप सभी अपने जीवन में नित नई ऊंचाइयां छूते रहें। ईश्वर आपको कभी किसी बात की कमी ना रखे, ऐसा मेरा आशीर्वाद है, मनोकामना है, शुभकामना है आप सभी के लिए। तो बस यही करना है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना है, अपने सारे मित्रों को, अभ्यर्थियों को, छात्रों को, संबंधी जनों को Elite Studies Indore Prince sir की सर्विसेज, मार्गदर्शन, रणनीति के बारे में बताना है, ताकि मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे भारत का बच्चा एक दिन जाने कि किस तरह से एक शिक्षक पूरे भारत में अभ्यर्थियों को सही मार्गदर्शन दे रहा है और उनके पढ़ाए हुए बच्चे, उनके द्वारा मार्गदर्शन दिए हुए बच्चे आज विभिन्न पदों पर देश की सेवा कर रहे हैं। हमारा नंबर है nine six eight double five seven zero seven one two. यहाँ पर आप हमसे बात कर सकते हैं, हमें व्हाट्सएप करिए। डिस्क्रिप्शन में जो भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं उनको आप क्लिक करके ज्वाइन कर ही लीजिए। सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन पर क्लिक करना, शेयर करना ना भूलिए। चलिए बात करते हैं OBC आरक्षण की। OBC आरक्षण की बात करूं उससे पहले एक और मैसेज बता दूं कि किसी भी अभ्यर्थी को तैयारी करना बंद नहीं करना है, चाहे वो प्रीलिम्स दो हज़ार आपका बाईस हो, मेंस दो हज़ार इक्कीस हो, चाहे दो हज़ार उन्नीस हो, बीस हो, जिसको जो भी लगता है कि मुझे देने को मिलेगा, मैं आपको कहना चाहता हूं कि आपको वही करना है जो आपको उचित लग रहा है, क्योंकि यहाँ ऐसी सिचुएशन है कि कुछ भी हो सकता है। और जिनको ऐसा लग रहा है कि अभी तैयारी करें ना करें, मन नहीं लग रहा है, देखिए चार साल भी यही होता रहा है, तो क्लियर कट एक बात कह दूं, पढ़ाई करते रहिए। पढ़ाई के अलावा और कोई चारा भी नहीं। आने वाला एक साल बहुत ज़्यादा क्रूशल होगा आप सभी के लिए। ओके स्टूडेंट्स, आगे आपकी मर्जी। देखिए OBC आरक्षण की सुनवाई की जहाँ तक बात है, तो आपको बता दें कि आज एक नया, आप कह सकते हैं सुनवाई के दौरान जो हमारे आदरणीय वकील साहब लोग थे वो एक नया टॉपिक लेकर आए थे। पता नहीं कि जब भी माननीय न्यायालय फाइनल या आखिरी सुनवाई के लिए तैयार हो जाता है तब ये नया टॉपिक, नई रिपोर्ट, नई चीज़ें लेकर आ जाते हैं। हालांकि OBC आरक्षण पर सुनवाई चल रही है पिछले ढाई सालों से। EWS का जो मैटर है ये नया नहीं है, लेकिन ऐसा आज ही क्यों हुआ कि इस टॉपिक को, इस मैटर को उठाया गया और इसके बेसिस पर जो है सुनवाई को बढ़ाने की मांग की गई। यहाँ मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि EWS सही है या OBC गलत है या कौन सही है कौन गलत है। बात को उतना ही समझिए जितना मैं कहना चाह रहा हूँ। कहने का मतलब ये है कि जब निर्णय देने की बारी आती है तभी EWS का ये राग क्यों अलापा गया, तो ये बात तो सही नहीं है, क्योंकि सुनवाई इतने समय से चल रही थी, आप पहले समय मांग चुके हैं, सब कुछ कर चुके हैं। हालांकि जो मामला चल रहा था, मैं आपको बता दूं कि अभी सात सितंबर से EWS के मामले पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय सुनवाई करने के लिए तैयार हो गया है। मामला यही है, मसला यही है कि 50% आरक्षण की सीमा को क्रॉस कर चुके हैं, तो उस पर जो है माननीय सर्वोच्च न्यायालय सुनवाई करेगा। और वकील साहब लोग कह रहे थे कि जब तक माननीय सर्वोच्च न्यायालय का फैसला ना आ जाए तब तक हमें कोई दिक्कत नहीं है, आप डेट पर डेट बढ़ा दीजिए, आप तीन महीने बाद रख लीजिए, दो महीने बाद, एक महीने बाद, जब तक आप चाहें रख लीजिए। तो ये स्टैंड समझ में नहीं आता है कि जहां ढाई साल से तीन साल से भर्तियां रुकी हुई हैं, अगर डेढ़ दो तीन महीने रिजल्ट और नहीं आए तो बच्चों का क्या हाल होगा। क्या करना चाहते हैं आप, क्या विचार है, आप ये बताएं। माननीय उच्च न्यायालय के आदेश की उल्लंघन कई बार हो चुकी है, ये किसी को दिखाई नहीं दे रहा, सिर्फ मैं ही बता रहा हूँ आपको। सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया है जल्दी सुनवाई करिए, उस आदेश का भी क्या हो रहा है आप देख रहे हैं। फिर भी अच्छी बात ये रही कि माननीय उच्च न्यायालय ने ये कहा कि देखिए आपको जो भी कहना है, दो तीन दिन का समय है, जैसे कि मैं कह रहा था दो तीन दिन का समय है, आप कहिए आराम से, जो भी आपको करना है, जो भी आपको कहना है आप कहिए, लेकिन आप सोचें कि हम कोर्ट को एडजर्न कर दें, मतलब सुनवाई आगे बढ़ा दें, तो ऐसा नहीं हो पाएगा। तो कुल मिलाकर आज माननीय उच्च न्यायालय के रवैये से आखिरी आखिरी तक थोड़ा अच्छा लगा, लेकिन मामला वही था कि EWS आरक्षण की जो सुनवाई माननीय सर्वोच्च न्यायालय में होने वाली उसको लेकर यहाँ OBC आरक्षण को फंसाने की कोशिश या डेट बढ़ाने की कोशिश की गई। मैं पुनः कह दूँ कि मुझे प्रॉब्लम नहीं है, जो सरकार चाहे, जो माननीय न्यायालय चाहे वो करे, लेकिन मुझे बस इस बात से समस्या है कि भर्तियाँ क्यों रुकी हुई हैं। आप भर्तियाँ चालू कर दीजिए, नहीं तो मैं पुनः कह रहा हूँ कि अगर आपको ऐसा लगता है कि मध्य प्रदेश का या देश का युवा, क्योंकि मैं एक शिक्षक हूँ और आज शिक्षक दिवस है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, आप कितनी भी मार्केटिंग कर लें, अपना गुणगान कर लें, कुछ भी कर लें, बट युवा जो होता है जब आ जाता है अपने पर तो फिर सरकारें जो हैं वो उलट पुलट हो जाती हैं। इसलिए किसी भी मुगालते में ना रहें, जल्दी से जल्दी भर्तियां निकाल दीजिए ताकि युवाओं का गुस्सा, रोष ठंडा हो जाए और आने वाले समय में अगर आप चाहते हैं कि सरकार में बने रहें तो आपके लिए भी अच्छा होगा। एक सलाह है शिक्षक के नाते, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी भी कह रहे थे कि शिक्षक जो होता है वो पूरे विश्व को रास्ता बताने वाला होता है, इसलिए मैं उनके हाथ जोड़ता हूँ, प्रणाम करता हूँ। तो एक शिक्षक ये बात कह रहा है, माननीय मुख्यमंत्री जी आप मान लीजिए, आपको फ़ायदा होगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। भर्तियाँ जल्दी से जल्दी निकलवाइए, क्योंकि आप अगर किसी बेरोज़गार के घर जाकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई में बेरोज़गारी की इम्तिहान हो चुकी है, चीज़ें क्रॉस कर चुकी हैं, लिमिट क्रॉस कर चुकी हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो यही कहूँगा कि जितनी भी भर्तियाँ हैं आपकी, चाहे वो MPPSC mains 2021 है, प्रीलिम्स 2022 है, मेंस 2019 है, 2020 है, या फिर कांस्टेबल SI है, पटवारी है, शिक्षक भर्ती है, बैंक SSC railway है, सभी की कक्षाएं Elite Studies Indore Prince Sir के ऐप पर चलाई जा रही हैं लाइव वीडियो लेक्चर्स और नोट्स टेस्ट सीरीज़ भी आप देख सकते हैं। कारण यही है कि ईश्वर ने आपको दिमाग दिया है, आंखें दी हैं, देखिए, अंतर समझिए, वरना भटकते भटकते कहाँ पहुँच जाएंगे आपको खुद पता नहीं लगेगा। और फिर आप पीछे मुड़कर देखेंगे तो बोलेंगे कि एक व्यक्ति था, एक टीचर था, शिक्षक था जो चिल्लाता था रोज़ और कहता था संभल जाओ वरना भीड़ में तुम्हारे जैसे लाखों लोग शामिल हैं। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। धन्यवाद।